की यूज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप अपने फोन से अपनी कार ड्राइव कर पाओगे।
जी। जी। और हाँ, ड्राइव भी कर पाओगे।
समझ रहे हो ना, ड्राइव कर पाओगे आप। ये तो वैसे होगी नहीं चोरी, लेकिन अगर मान लीजिए कोई ले ही जाता है कैसे भी, तो मेरे फोन पे वो ऑप्शन रहेगा कि जहां वो इंजन बंद करेगा, इंजन ऑफ करते ही तो मैं अपने आई स्मार्ट से वो ऑफ कर सकता हूँ और उसके बाद दोबारा गाड़ी चालू नहीं होगी।
जी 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 जी। हाँ। हाँ। हम्म। चालू जी।
रंग भर से।
Okay, light mode is random and set lowest frequency.
Okay, ये देखिए अपने आप लाइट कलर चेंज हो रहे हैं।
और अगर हम जाम में फंस जाते हैं तो हम ट्रैफिक जाम असिस्ट यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे सिर्फ हमें अपनी स्टीयरिंग यूज़ करनी है, मतलब वो कंट्रोल करेंगे, बाकी स्पीड वो खुद कंट्रोल करेंगे।
जी। अच्छा, स्पीड अपने आप कंट्रोल करेगा वो।
बिल्कुल नहीं, आपको कुछ भी नहीं करना, आप रिलैक्स, दोनों पैर बहुत रिलैक्स हो जाएंगे।
मतलब ये वाला आपका जो पैर है ना बहुत आराम से रहने वाला है, क्योंकि यही चलता रहता है चौबीस घंटे।
हाँ हाँ, दोनों रिलैक्स, आपको एक्सेलरेट भी नहीं करना है, आपको ब्रेक भी नहीं करना है, वो खुद असिस्ट करेगा इन दोनों।
जी। ओके। हे गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है RP Car VLOGS के एक और ब्रांड वीडियो में। मेरा नाम है अनुराग। दोस्तों आज पूरे एक साल बाद फाइनली मैं दोबारा आया हुआ हूँ एमजी के शोरूम में, क्योंकि एमजी ने फाइनली अपनी हेक्टर को रिलीज़ कर दिया है। एंड इस बार यार काफ़ी सारे चेंजेस हैं, एक चेंज नहीं हुआ, दिलीप भाई भी आपको वही वाले मिलने वाले हैं। एंड
हाय एवरीवन, नमस्ते सभी को, welcome back दोबारा।
जी जी जी
बहुत टाइम बाद, सॉरी टाइम मिला और कार भी हमारी आई।
ओके ओके, नहीं अच्छे प्रोडक्ट बनाने में टाइम लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ओके ओके, डिटेल देने के लिए जुड़ने वाले हैं दोबारा से अपने दिलीप सर, क्योंकि ये अच्छे से आपको डिटेल दे पाएंगे। एंड कितने चेंजेस हुए सर इस बार?
इस बार तो मतलब एक तरह से तो पूरी कार ही चेंज हो गई है, पूरी कार चेंज हो गई।
ओके ओके,
जैसे कि आप फ्रंट में ही देख सकते हैं कि बहुत ही beautiful argyle mesh diamond grille दे दी गई है इसमें,
मेन इसका जो अगर कोई देख रहा है वो ग्रिल ही देख रहा है।
बहुत ही खूबसूरत ग्रिल्स दी हुई है। जो फ्रंट फेस है इसको बहुत ही खूबसूरत बनाया हुआ है इन्होंने।
ओके ओके ओके
साथ ही साथ आप इसमें देखेंगे जो हेड यूनिट है इसका हेडलैम्प का है, फुल एलईडी के साथ दे दिया गया है विद फ्लोटिंग इंडिकेटर्स।
जी जी,
तो इस बार यहाँ पे जो पोजिशनिंग की गई है काफ़ी अच्छी है, क्रोम एक्सेंट का काम किया गया है सामने, जो
ये कलर में ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बेसिकली top model है ना ये?
top model है सर ये सार प्रो।
कितने कितने मॉडल आएंगे इसमें?
इस बार सर फाइव सीटर जो है वो चार मॉडल्स के साथ आएंगे।
हम्म, अच्छा
फिर अगर सिक्स सीटर की बात करें तो पेट्रोल, पेट्रोल ऑटोमेटिक और डीजल मैनुअल, वो पांच मॉडल उसमें आ जाएंगे।
अच्छा, जी जी जी
और एक न्यूज़ जो सभी के लिए बहुत अच्छी है, जो सेवन सीटर यूजर्स थे उनकी काफ़ी शिकायत थी कि सेवन सीटर पेट्रोल में टॉप मॉडल क्यों नहीं आती।
जी, अच्छा,
इस बार हम पेट्रोल मैनुअल में भी टॉप मॉडल दे रहे हैं और ऑटोमेटिक में भी टॉप मॉडल दे रहे हैं, जो प्लस वेरिएंट आएगा।
हाँ टॉप में नहीं आता था जी, जो प्लस वेरिएंट आएगा इसका ना। ओके ओके,
और जो सिक्स सीटर का Interior है वो भी बहुत खूबसूरत है।
सब तो अभी देखे हैं, शानदार है।
अभी तो आप फाइव सीटर देखेंगे,
जी जी, खास बात यह है कि गाड़ी होने वाली है इस बार फाइव स्टार रेटेड, तो क्योंकि Safety का यार काफ़ी ध्यान रखा गया है। और इसमें Adas 2.0 मिलने वाला है।
हाँ एडाइस लेवल टू हो जाएगा इसमें जी, एडवांस फीचर्स के साथ आ जाएगा।
जी, वो भी एडवांस फीचर के साथ, क्योंकि एडास अपन ने उसमें आपको ऑलरेडी दिखा दिया था जो एस्टर आती है यहाँ पे, लेकिन इसमें कुछ एक्स्ट्रा फीचर है जो आपको आगे चल के पता चलेंगे। गाड़ी की लेंथ इस बार बढ़ी हुई है।
लेंथ बढ़ी हुई है, लेंथ इस बार बढ़ा दिया गया है इसमें।
जी।
तो पहले जो इसकी लेंथ थी वो 4655 थी, अभी ये 4699 mm की कर दी गई है।
ओके ओके जी,
तो
हाँ तो बढ़ा दी गई।
मतलब लेग रूम ज़्यादा मिलेगा बेसिकली।
आपको स्पेस मिलेगा कार के अंदर। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ओके ओके, साइड से अगर आप लोगों को लेके चलते हैं तो सर साइड में क्या चेंजेस हुए हैं पिछले बार से?
साइड में बेसिकली बी पिलर है, इस बी पिलर को हॉट स्टैम्प बनाया गया है जो हाई स्ट्रेंथ स्टील के साथ है, ठीक है।
जी। जी। जी।
रोल फ्रेम्ड इसमें यूज किए गए हैं, दो बीम्स यूज किए जाते हैं। देसी भाषा में कहें तो जो प्लेट्स होती है ना, हाई स्टील की प्लेट्स, पहले हमने दो प्लेटें यूज की हुई हैं।
हाँ। जी।
अगर उन प्लेटों को इम्पैक्ट किसी भी तरह फोल्ड करने में कामयाब भी हो जाता है तो हमने रोल पाइप्स यूज किए हैं इसमें, तो रोल पाइप जो होती है ना वो मुड़ती नहीं।
जी। अच्छा, मुड़ती नहीं है ना वो,
प्लेटें मान लीजिए किसी इम्पैक्ट में मुड़ भी गई, लेकिन रोल पाइप नहीं मुड़ती, तो इम्पैक्ट किसी भी लेवल का हो वो केबिन के अंदर नहीं जाएगा।
मतलब आपको देखो मेन तो पिलर से आपको इम्पैक्ट जाता है अंदर, बेस सेकंड आपका यहाँ जाता है, तो दोनों को कवर कर दिया गया इस बार।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो फ्रंट से भी इम्पैक्ट होता है तो ये फोल्ड नहीं होता, तो इम्पैक्ट अंदर नहीं आएगा, है ना।
हाँ जी, अंदर नहीं आएगा,
और साइड से इम्पैक्ट होगा तो डोर बैंड नहीं होगा, तो अंदर वाला हमारा पैसेंजर जो है पूरी तरह से सेफ होगा।
डोर बैंड नहीं होगा। जी जी जी, टायर साइज वही अठारह इंच वाला है।
टायर साइज 18 इंचेस का ही है, डायमंड है, ये डायमंड कट आ जाते हैं, मशीन एलॉय व्हील।
हाँ, बेसिकली ये तो टॉप एंड वेरिएंट है, लेकिन एक खास बात जो इनका नीचे से सेकंड टॉप वेरिएंट है उसमें भी आपको सनरूफ देखने के लिए मिलने वाला है।
हाँ हाँ बिल्कुल। इस बार हमने जो लोएस्ट मॉडल्स भी हैं हमारे, इस बार हम तीन मॉडल्स में हम आपको सनरूफ देंगे, स्मार्ट, स्मार्ट प्रो और सार प्रो, तीनों में सनरूफ, और वो भी पैनारोमिक सनरूफ।
हाँ जी। जी जी, ओके ओके जी।
क्योंकि पीछे बहुत सारा चेंज हुआ है, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि ये रियर ब्लेडेड लाइट्स दी हुई हैं जो फुल एलईडी के साथ हैं, तो एक फुल कॉम्बो भी हो जाता है और विजिबिलिटी जो है ना बहुत ही कूल।
लाइट्स का पैटर्न चेंज है। जी जी जी
और ये हेक्टर का एम्बल आ जाता है यहाँ पे, काफी बोल्ड कर दिया, पहले तो आता ही नहीं था।
जी, बोल्ड कर दिए हैं इस बार काफ़ी। जी जी, बेसिकली कैमरा ये यहाँ पे लगा हुआ है अपना ना।
हाँ 360 की भी कैमरे के लिए पीछे आपको ऑप्शंस हैं, बिल्कुल सेंसर मिल जाएंगे पीछे, रियर सेंसर्स आपको आ जाते हैं।
ओके, और यहाँ सेंसर्स मिल रहे हैं क्या इसमें? मतलब कैमरा सेंसर दोनों इसमें देखने के लिए मिलने वाले हैं।
जी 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 बिल्कुल।
बैक वाइपर मिल जाएगा आपको हीटेड ग्लास के साथ देखने के लिए।
हाँ
इसको ओपन करने का वही बटन वाला है क्या अभी भी?
ये वन टच है, आप यहाँ की से भी ओपन कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक बूट है ये, तो जस्ट टच।
जी जी, ओके, मतलब एक बार पैसा खर्चा कर दो फिर आपको मेहनत नहीं करनी है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ओके ओके,
और जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें बहुत ही मैसिव आपको बूट स्पेस दिया है जो 587 लीटर का है।
मैसिव है, मतलब इतने अच्छे लेग रूम होने के बाद इतना बड़ा आपको बूट स्पेस देखने के लिए मिल रहा है।
हाँ तो आप बहुत अच्छी लगेज कैपेसिटी इसमें यूज कर सकते हैं। ये देखिए, हाँ रियर लाइट्स भी मिल जाएंगे।
जी, साथ ही साथ लाइट्स भी यहाँ पे आपको मिल रही हैं, हुक्स आपको मिल जाएंगे, एंड इसी में आपका वो मिल जाएगा ना,
इसमें अभी एक और चीज है, ये देखिए यहाँ भी हमने स्पेस दिया हुआ है जो कुछ चीजें आप रख सकते हो।
बताइए। जी, आप छुपा छुपा के जो ले जाते हो पुलिस आपको नहीं पकड़ेगी।
<laughs> तो ये चीजें आप इसमें रख सकते हो।
<laughs> ओके, हाँ, एम्पलीफायर है।
ये एम्पलीफायर है, हाँ ये एम्पलीफायर दिया हुआ है।
ओके, साउंड अभी आपको सुनाएंगे, बहुत प्यारा होने वाला है।
हाँ स्पेयर व्हील जो है हमने नीचे रखा हुआ है, जिससे आपको कई बार होता है ना कि अकेले हो जाते हैं तो उठा के रखना निकालना, हाँ <laughs> तो ये बहुत ही कंफर्टेबल है कि अगर फीमेल ड्राइवर्स भी हैं तो काफ़ी इजीली वो उसको रिमूव कर सकती हैं अपने व्हील्स को।
जी, नहीं उठता भैया, बहुत भारी, अठारह इंच का बिल्कुल उठा रहा है तो मेरे को पता कितना भारी है। जी जी, हाँ, उसे सिर्फ ओपन करना है आपको, वो रिमूव हो जाएगा।
हाँ बिल्कुल।
बंद हम करके दिखाते हैं आपको, देखिए कोई मेहनत नहीं करनी, बटन दबाओ।
और ये एंटी पिंच भी है कि अगर मान लीजिए कभी बच्चे आ जाते हैं तो ये उनको हार्म नहीं करेगा।
ये देखिए ये, हाँ बेसिकली ये चीज़ अच्छी है क्योंकि कई बार वो लग गया नीचे जाते जा रहा है साथ में।
हाँ
ओके ओके, इंजन इसमें कितने लीटर वाला है?
इंजन सर इसमें दो इंजन आ जाते हैं, एक आ जाता है इंटरकूल्ड टर्बोचार्ज 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन जो 143 bhp के साथ है, 250 Nm टॉर्क।
हाँ हम्म जी हम्म अच्छा।
और डीजल की हम बात करें तो डीजल ये यूज़ करते हैं टर्बो 2000 सीसी विथ 170 bhp and 350 Nm torque.
जी अच्छा।
तो काफ़ी अच्छी इंजन कैपेसिटी और पावर के साथ है।
वही वही वही।
और सबसे अच्छी चीज़ ट्रिपल फाइव पॉलिसी मैंने पिछली बार भी बताई थी, इस बार भी फिर से।
अच्छा, इसका तो एक्स्ट्रा चार्ज लगता है।
हाँ, दूसरी कंपनियों में हम नहीं लेते इसमें, ये हमारी तरफ से कस्टमर को एक गिफ्ट होता है।
अच्छा। जी जी
ट्रिपल फाइव पॉलिसी में पहली पाँच ईयर की जो वारंटी है वो हम आपको फ्री देते हैं।
हम्म अच्छा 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 अच्छा,
बेसिकली इंजन की होती है, ये इंजन वारंटी होती है जो पाँच साल के लिए फ्री मिलती है, अनलिमिटेड किलोमीटर।
और अनलिमिटेड किलोमीटर होगा। ओके
ठीक है, जो टच प्लेयर आपको इसमें दिखाने चाहेंगे हम, ये 14 इंच का होगा और इसमें थ्री इयर्स की वारंटी आपको फ्री मिलेगी।
जी अच्छा अच्छा,
ठीक है, फिर फाइव ईयर अनलिमिटेड किलोमीटर का रोड साइड असिस्टेंस भी आपको फ्री मिलेगा।
ये बहुत ज़रूरी है, रोड साइड असिस्टेंस बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी
और तीसरी सबसे अच्छी चीज़ कि पहली पांच लेबर सर्विस वो भी आपको हम फ्री देंगे।
जी वो भी फ्री है।
हाँ, ये दूसरी कंपनियां इसको पेंटा पॉलिसी के नाम से पचास साठ हज़ार में बेचती हैं, हम ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देते
बहुत अच्छी चीज़ है यार, गाड़ी बेचने के बाद आपको जो कस्टमर एक्सपीरियंस होना चाहिए ना, उसी से आप दोबारा जुड़ते हो इसमें।
हैं। जी बिल्कुल।
ये बहुत ज़रूरी चीज़ है इसमें। इसमें वो फीचर भी है ना, आप जैसे दूर जाएंगे तो अपनी गाड़ी ऑटोमेटिक।
हाँ, ये approach unlock and away lock feature है।
हाँ हाँ
जब की लेके आप इसके पास आते हैं तो ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाती है, और की लेके जैसे ही आप दो फीट से बाहर जाते हैं तो ये लॉक भी जाएगी।
हाँ ओके ओके ओके, ये देखिए ब्लूटूथ शेयरिंग भी आई है इसमें की में।
ये देखिए, ब्लूटूथ की तो मतलब वो बहुत ही स्पेशल है।
हाँ जी
ये फर्स्ट टाइम है जो इस सेगमेंट की कारों में दे रहे हैं। हम हेक्टर में, एस्टर में देते थे ये, लेकिन एस्टर में भी लेवल वन था, इसमें जो दिया है हमने लेवल टू दिया है।
जी अच्छा, ऊपर आ गए हैं।
मतलब आपको कार में की यूज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप अपने फोन से अपनी कार ड्राइव कर पाओगे।
जी जी और हाँ ड्राइव भी कर पाओगे।
समझ रहे हो ना, ड्राइव कर पाओगे आप।
हाँ
और ये आप भी यूज कर सकते हो और आप अपने फैमिली या अपने फ्रेंड्स को भी दे सकते हो इसका शेयरिंग। तो इस बार ब्लूटूथ की शेयरिंग ऑप्शन आ गया है।
जी नहीं, जैसे मुझे अपने फ्रेंड को सिर्फ आठ घंटे के लिए गाड़ी देना है।
आप टाइम स्लॉट बुक कर सकते हो।
अच्छा
हाँ, आप टाइम स्लॉट बुक कर सकते हो कि आप 12 तारीख को 5 बजे से 8 बजे तक यूज करो, तो वो <laughs> तो वो टाइम स्लॉट भी आप बुक कर सकते हो।
जी हाँ, दोस्त झूठ बोल के कहीं दूर लेके तो बंद हो जाएगी गाड़ी। ये ठीक है। ओके ओके, अंदर से दिखाते हैं, मेन चीज़ तो अंदर से ही है।
बिल्कुल बिल्कुल, अंदर से आप दिखा दीजिए एक बार।
ओके
अनुराग सर, इस बार जैसा कि सब आप सामने देख ही सकते हो, एक बहुत ही ब्यूटीफुल डैशबोर्ड आपको मिल रहा है इसमें, जो फील आपको लेदर टच के साथ मिलता है, विथ क्रोम एक्सेंट्स आ जाते हैं इसमें।
जी, मुझे तो टेस्ला वाला फील आ रहा है क्योंकि इतना बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम अभी किसी कार में नहीं मिलेगा।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल, ये 14 इंच H D ported touch player है।
जी जी जी।
आप जैसा कि देख सकते हैं, लाइक आप इसको फ़ोन की तरह यूज़ कर सकते हैं। ये शॉर्टकट्स हैं जो इसमें आप यूज़ कर पाएंगे।
जी।
फिर हाँ, ये रेडी टू 5G SIM दिया है सर, और आपको जान के अच्छा लगेगा कि इस बार हमने इसमें जियो की सिम यूज़ की हुई है।
अभी फोर जी के टावर आ रहे हैं इसमें। जी। जी ओके सिम।
पिछ, हाँ, पिछली बार जो हेक्टर यूज़ कर रहा था वो कर रहा था रिलायंस की सिम, जो एयरटेल के नेटवर्क पे काम करती थी।
जी। Okay okay okay.
अभी ये जियो की सिम है, जो जियो की सिम आपको थ्री इयर्स का अनलिमिटेड डेटा देती है।
जी।
और इसमें हमने कुछ चीज़ें और एड ऑन की हैं अपने कस्टमर्स के लिए, जैसा कि आपको बता देते हैं।
जी बताइए।
सबसे पहले तो हमने इसमें एड ऑन किया है park plus.
Park plus.
Park plus होता है basically for a metro cities, कि वहाँ पे जैसे अपने यहाँ तो हम कहीं भी गाड़ी पार्क करके चले जाते हैं ना, वहाँ पे ऐसा नहीं होता।
जी। जी जी जी।
वहाँ पे आपको पार्किंग स्लॉट बुक करने होते हैं।
ओके ओके।
जैसे आप दिल्ली में कनाट प्लेस में हैं तो आपको एक स्लॉट बुक करना होगा, तो आप पार्क प्लस के थ्रू वो स्लॉट बुक कर सकते हो।
अच्छा। ये बेसिकली यूएस के कॉन्सेप्ट है क्योंकि वहाँ ऐसे ही चलता है।
हाँ, फॉरेन में तो यही होता है कि आपको एक जो है पार्किंग स्लॉट प्रॉपर बुक करने होते हैं, ये आपको इसमें मिलता है।
जी जी जी। जी।
फिर जियो सावन का हमने इसमें प्रीमियम अकाउंट आपको दिया हुआ है, तो जियो सावन आपको अनलिमिटेड सॉन्ग्स प्रोवाइड करेगा जो आपकी जर्नी को और बहुत खूबसूरत बनाएगा।
ओके। ओके ओके। जी।
फिर हाँ, फिर इसके बाद आ जाता है हमारा मैप माई इंडिया का ऑनलाइन नेविगेशन।
बढ़िया है। हाँ हाँ। जी।
तो ये आपको एक बहुत ही खूबसूरत व्यू भी देता है, जो ये बाय डिफ़ॉल्ट आपके स्क्रीन में रहेगा।
ये इनबिल्ट नेविगेशन है इसमें ना। बाकी जब चालू होता है तो काफ़ी अच्छा एनिमेशन आता है इसमें।
बहुत बहुत खूबसूरत आता है। तो इसमें आप जो व्यूइंग है वो काफ़ी क्लियर रहेगी आपको।
जी।
साथ ही साथ आप जैसे कई लोगों की कंप्लेंट्स थी कि ठीक है रोड तो बड़े शहरों में या हाईवेज में क्लियर होते हैं, लेकिन इन सिटी क्या व्यूइंग मिलेगी, तो इन सिटी इसकी जो क्लियरिटी है बहुत अच्छी है।
जी। जी। बढ़िया है इस बार।
हाँ, जैसे अब जबलपुर में ही हमने ट्राई किया है तो जबलपुर में भी हमें मैप ढूंढने में दिक्कत नहीं होती।
हाँ।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
दिक्कत नहीं आई ना इसमें अभी? ओके।
इसमें एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले, हमारे काफ़ी लोगों को शिकायत थी कि यार वायर लगाना पड़ता है, इस बार ये वायरलेस हो गया है बिल्कुल।
दोनों मिल रहा है। जी। इस बार वायरलेस हो गया है।
तो आप एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले वायरलेस यूज़ कर सकते हैं।
ओके ओके। जी।
अब इसमें हम आगे आते हैं तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये सनरूफ आप देख रहे हैं अब इस बार यहाँ से, और जितना आप चाहें ten percent, twenty percent, thirty percent, forty percent, ये हमने पूरा ओपन किया।
अच्छा, यहीं से ओपन हो जाएगा इस बार? उतना ही हो। जी। हाँ।
अब ये देखिए,
ओके। पिछले बार तो बोल के ओपन कर रहे थे अपन।
हाँ <laughs> वो तो है ही, बट बिल्कुल उसमें एड ऑन कमांड हुए हैं, उसमें इंग्लिश के कमांड 35 से 50 कर दिए हैं, 50 कर दिए हैं।
अच्छा, उसमें ऐड ऑन हुए कमांड्स इस बार? जी। थर्टी फाइव से फिफ्टी कर दिया।
तो आपको कुछ और चीज़ें जो हैं वो स्पेशल मिलेंगी, अभी मैं और बताता जाता हूँ आपको, ठीक है।
जी। जी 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 जी। इसे अपन थोड़ा सा बंद कर देते हैं क्योंकि लाइट काफ़ी आ रही है।
हाँ, ये बंद कर देते हैं सर।
जी। बाकी आप यहाँ से भी मैनुअली कर सकते हैं।
आप तीन तरीके से इसमें बेसिकली सनरूफ वगैरह को ओपन कर सकते हैं।
वॉइस कमांड आप कर सकते हैं, आप की के थ्रू कर सकते हैं, आपको की ऑप्शंस भी मिलते हैं।
जी।
लॉन्ग प्रेस करते हैं अनलॉक बटन को तो आप सनरूफ और चारों विंडोज ओपन कर सकते हैं।
जी। हाँ। जी। अच्छा अच्छा।
हाँ, फिर इसके साथ आई स्मार्ट ऐप आता है जो आपके फ़ोन में इंस्टॉल होता है और उसके थ्रू भी आप कार को लॉक अनलॉक कर सकते हो।
जी। जी।
कार का आप फ्यूल ऑप्शन चेक कर सकते हो कि आपके पास कितना फ्यूल है।
जी।
आपने जैसे अपनी फैमिली को कहीं भेजा हुआ है तो आपको लोकेशन चेक करनी है तो आप वो भी चेक कर सकते हो कि आपकी कार करेंटली कहाँ पे है।
हाँ। एक Safety का फीचर है बेसिकली।
बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं और साथ ही साथ आपका ड्राइविंग पैटर्न चेक होता है उसमें कि कितने बार आप हरास ब्रेकिंग करते हो, कितने बार आप सडन टर्न लेते हो, ओवर स्पीडिंग करते हो, ये सारी चीज़ें।
जी। हाँ। हाँ। जी। ये उनके लिए भी फ़ायदा है, जैसे कभी भी गाड़ी चोरी वगैरह हो गई जैसे ना हो तो आप ट्रैक कर सकते हैं अपनी गाड़ी को।
इस बार ये आपने अच्छा पूछा, इस बार हमने इसमें एम्बुलाइज़र जो यूज़ किया है वो जैसे कि ये तो वैसे होगी नहीं चोरी, लेकिन अगर मान लीजिए कोई ले ही जाता है कैसे भी, तो मेरे फ़ोन पे वो ऑप्शन रहेगा कि जहां वो इंजन बंद करेगा, इंजन ऑफ करते ही तो मैं अपने आई स्मार्ट से वो ऑफ कर सकता हूँ और उसके बाद दोबारा गाड़ी चालू नहीं होगी, चालू ही नहीं होगी गाड़ी।
हाँ। जी। जी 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 जी। हाँ। हाँ। हम्म। चालू ही नहीं होगी गाड़ी। बहुत प्यारा फीचर है ये, क्योंकि ज़रूरी है ये, अगर इतना पैसा अपन लगा रहे हैं तो Safety के लिए थोड़ा सा मिलना ही चाहिए।
Safety सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी है हमारी और हमने उस चीज़ को पूरा ध्यान रखा हुआ है।
गाड़ी इस बार फाइव स्टार है।
फाइव स्टार है, सारी चीज़ों में फाइव स्टार मिलेंगी।
जी। जी।
उसके बाद देख लेते हैं एम्बियंट लाइट। तो एम्बियंट लाइट पिछली बार भी जो थी वो एट कलर्स में थी, लेकिन इस बार खास क्या है?
जी। जी।
तो इस बार खास ये है कि पिछली बार कुछ हमारे कस्टमर्स को शिकायत थी कि ये डैशबोर्ड में नहीं है आपके, इस बार हमने पूरी डैशबोर्ड में रखी है।
ये देखिए। जी।
सेंट्रल कंसोल आपका यहाँ आ जाता है, फिर साथ ही साथ फुटरेस्ट आपका, और इस बार कुछ कमांड्स भी हमने दे दिए हैं रंग भर से,
हाँ। जी। जी।
Okay, light mode is random and set lowest frequency.
Okay, ये देखिए अपने आप लाइट कलर चेंज हो रहे हैं।
और ये बहुत फ्रिक्वेंट चेंज होते हैं, ये मूड के हिसाब से चेंज होते जाएंगे।
ये मोड के हिसाब से चेंज होते हैं बेसिकली। Okay okay.
उसके बाद आपको जो चीज़ें इसमें और मिलेंगी जो हम देख सकते हैं, इसमें एसी तो पहले से ही ऑटो आती थी, लेकिन इस बार जो हमने इसमें सेट किया है वो PM 2.5 filter है, जो the best of the best है एयर प्यूरीफायर्स में, विथ हाँ विथ AQI।
जी। ओके। जी। आया नज़र के साथ आ रहा है ये। हाँ।
अब आयोनाइजर तो आपने बोल दिया, लेकिन शायद मेरे कुछ लोगों को आयोनाइजर थोड़ा सा ऑड लगेगा, मैं बता देता हूँ, सॉरी।
जी, बहुत प्यारा फीचर है।
हाँ, ये आयोनाइजर खासकर उन लोगों के लिए जिनके जैसे छोटे-छोटे बच्चे हैं, है ना, कई बार हम दोस्तों के साथ भी हो जाता है, वो थोड़ा मैं डिस्कस नहीं करूँगा।
हाँ। ओके ओके। जी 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 जी।
<laughs> तो बच्चों के साथ क्या होता है कि कई बार वो चिप्स, समोसा, ऑनियन, ये सब चीज़ें कार के अंदर ही ईट करते हैं, तो कार में एक बहुत ही बैड स्मेल आ जाती है, है ना, तो काफ़ी ऑकवर्ड लगता है, हाँ वो रह ही जाती है।
हाँ। जी। हाँ। जी। और वो रह जाती है काफ़ी देर के लिए, रह जाती है।
तो ये जो आयोनाइजर है, आप यहाँ देखेंगे, ये आयोनाइजर हमने स्टार्ट किया और आप ये देखिए AQI यहाँ पे ये बहुत ही अच्छा कर देगा।
हाँ। जी।
और अंदर का जो आपको एयर प्यूरिफाइंग है वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगी।
ओके।
इसके बाद हम जो, हाँ वो तो मैं आपको लास्ट में दिखाने वाला था, लेकिन आप बोल रहे हो तो पहले दिखाता हूँ।
360 <laughs> ओके।
ये जादू है इस बार, आप खुद बिलीव नहीं करोगे।
जी। कैमरा क्वालिटी क्या है, ज़्यादा ही अच्छी हो गई इस बार। जी।
जो हमारे कुछ कस्टमर्स को काफ़ी कंप्लेन थी, शिकायत थी,
शोरूम के बाहर जो गाड़ियाँ जा रही हैं वो भी क्लियर दिख रही हैं इस बार तो।
और हम लोग फर्स्ट फ्लोर पे हैं, मैं बताना चाहूँगा।
और रात हो गई है।
हाँ, और रात के आठ लगभग बज रहे हैं, तो इस समय जो बाहर की विजिबिलिटी कम है, ठंड भी है अभी, लेकिन आप तब भी देख सकते हैं कि विजिबल काफ़ी क्लियर है।
जी। जी।
और दिन में तो हम आ, आप बिलीव नहीं करेंगे, बहुत ही प्यारा व्यू आ रहा था।
इसमें थ्री डी का जो ऑप्शन है?
थ्री डी, ये थ्री डी पे गए, ये थ्री डी, अब इसको आप यहीं से स्क्रॉल कर सकते हैं।
जी। ओके। अच्छा, ये अपनी गाड़ी दिख रही है बेसिकली।
ये अपनी, ये इमेजिनरी व्यू है, पर जो कैमरे हैं वो सारे लाइव हैं, सारे का लाइव कैमरे।
हाँ। सारे लाइव है ना?
देखिए
ये बहुत ज़रूरी है Safety के लिए भी। अब पार्किंग वगैरह कोई नया नया लगा रहा हो उसके लिए तो बहुत ही अच्छी चीज़ है ये।
सारी चीज़ें पार्किंग नए लोगों के लिए भी, और विशेषतः आज के जो ट्रैफिक है उसमें तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये।
हाँ। हम्म। हाँ। जी।
फ्रंट पार्किंग में आप कई बार होता है, यू टर्न में आपके लिए होता है, और ये रनिंग कंडीशन में 20 किलोमीटर की रनिंग तक ये स्टार्ट भी रहेगा।
जी जी जी। अच्छा, स्टार्ट भी रहता है ये।
हाँ, रनिंग कार में 20 किलोमीटर के स्पीड के अंदर ये स्टार्ट भी रहेगा।
हाँ, ताकि दिखता रहे आप लोगों को।
बिल्कुल आपको फ्रंट व्यू देख सकते हैं, उसके आगे Safety नॉर्म्स के अकॉर्डिंग हाँ 20 के आगे बंद कर देता है वो।
ओके ओके। फिर वो डिस्ट्रैक्ट भी करता है ना।
ठीक है,
हाँ, ये भी सही है। बाकी इस बार कंफर्टेबल काफ़ी हो गई है सीट्स।
आप आप बताइए, आप, आप इस बार आप जैसा कि फील कर पा रहे होंगे, कुशनिंग जो है ज़्यादा बढ़ा दी है।
मुझे तो अच्छी लग रही है काफ़ी सीट्स कंफर्टेबल। हाँ। लेग रूम को बढ़ा दिया गया है एक तरीके से देखा जाए तो।
हाँ, ये आपका थाई सपोर्ट बढ़ा दिया गया है, थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा हो गया है।
जी।
तो मैं तो मेरी हाइट तो एवरेज है फाइव फाइव है, लेकिन आप अगर फाइव टेन के भी, हाँ तो वो तो फिर आप आप ज़्यादा अच्छे से बता सकते हो।
हाँ। अपनी फाइव इलेवन है। <laughs> जी जी जी।
ये जो कंफर्ट है आपको,
थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा है। एंड इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल सीट्स हैं।
electric six way power adjustable seats, four way co driver, ventilated आएंगी दोनों सीट्स।
जी। जी। दोनों वेंटिलेटेड हैं।
हाँ, अब आप पहले जो ऑप्शन था वो यहाँ आता था, अभी यहाँ पे ऑप्शन दे दिया है।
ओके। ओ ओके। डायरेक्ट दोनों के यूज़ के लिए अच्छी चीज़ है ये।
हाँ, तो ये काफ़ी लुक्स भी बढ़ जाता है, है ना।
जी।
और यहाँ पे, और ये एसी मैक्स का आप ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ एसी मैक्स का ये ऑप्शन ऐसा है कि एक फैन स्पीड हम स्टार्ट करते हैं, गाड़ी काफ़ी हीट होती है, एक बार हम ये प्रेस करते हैं और कार का जो एसी फैन है वो हाई पे हो जाता है, मैक्स उसमें चला जाएगा वो, तो वो काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल हो जाता है।
जी। हम्म। जी। मतलब मैक्सिमम लेवल जो होगा उसमें चलता होगा फिर वो। ओके ओके ओके। जी।
ठीक है, इसके बाद आप इसका इस बार जो हमने वायरलेस चार्जर दिया है ये थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बना दिया है।
वायरलेस चार्जिंग। जी। जी।
साथ ही साथ दो ऑक्स केबल के लिए ऑप्शन यहाँ दे दिए हैं।
मतलब को ड्राइवर भी चार्ज कर सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, उनको क्यों अकेला छोड़ना उनके लिए, हाँ <laughs> तो
जी। ये बात भी सही है। ये एक लग्जरी सेगमेंट है तो सबका ख्याल रखा जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल वो चीज़ें हमने बहुत ध्यान रखी हैं कि किसी को मतलब ऐसा ना हो कि हमारा बिल्कुल ध्यान ही नहीं रखा गया।
हाँ। जी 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 जी, सबका ध्यान रखा गया है।
ठीक है, तो ये चीज़ें बहुत ही उसमें देखी गई हैं, तो अच्छे से हमने उनका वो किया है।
ये top model में एयरबैग कितने आ रहे हैं?
top model में एयरबैग सिक्स आएंगे सर।
छः एयरबैग आएंगे, तो ये चीज़ सही है।
हाँ, सिक्स एयरबैग्स आएंगे।
आपको पिलर्स में भी एयरबैग दिख रहे होंगे एंड फ्रंट में भी आपको दो दो को ड्राइवर मिलते हैं।
Safety का इसमें विशेष ध्यान रखा गया है।
Safety की बात करते हैं थोड़ा।
बी पिलर जो है सबसे ज़्यादा, जैसे चारों इसमें ऑल फोर डिस्क ब्रेक दे देते हैं हम, ठीक है।
हाँ। जी।
उसके बाद क्रम्पल जोन है, ठीक है, इंजन जो है पेंडुलम है, तो इम्पैक्ट की किसी भी कंडीशन, हैवी इम्पैक्ट की कंडीशन में इंजन ड्रॉप डाउन हो जाएगा ज़मीन में ही, कभी वो केबिन में नहीं आएगा, नहीं आएगा ही नहीं वो, ठीक है।
जी। जी। अच्छा, मतलब कैबिन तक अब उसका आएगा ही नहीं। जी।
साथ ही साथ हमने वहाँ पे एक्स्ट्रा बीम्स यूज़ की हुई हैं इंजन के पास, तो इम्पैक्ट का जो जो कहते हैं ना थ्रो होता है, वो केबिन में नहीं आएगा, हाँ वो वहीं रुक जाएगा।
जी। हाँ, केबिन में नहीं आएगा। ड्राइवर सेफ रहेगा, को ड्राइवर सारे मतलब जितने भी पैसेंजर वो सेफ रहेंगे।
ये पूरे सेफ रहेंगे।
जी।
थोड़ी मोड़ी चोट तो आती है, बट जो डेथ पेनल्टीज होती वो बिल्कुल नहीं होनी है इसमें, बिल्कुल पूरी करने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। हाँ, मतलब वो अपन ज़ीरो करने की पूरी कोशिश है। Okay okay.
फिर उसके बाद आई कॉल और ई कॉल फीचर्स जो आते हैं वो तो आएंगे ही आएंगे आपको, ताकि आपकी Safety हमेशा बनी रहे और आप एमजी के टच में हमेशा रहें।
हाँ। जी। जी। बेसिकली आई कॉल वही है जब अपनी गाड़ी में अगर इमरजेंसी कुछ होता है।
इमरजेंसी के टाइम पे आपको आप डायरेक्टली एमजी से जुड़ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
वहाँ आपके मान लीजिए किसी आरएम या किसी सेल्स पर्सन या किसी सर्विस पर्सन से आपका कांटेक्ट नहीं हो पाता डीलरशिप में, तो डायरेक्टली आप एमजी को कांटेक्ट करें।
जी। हाँ।
ये आई कॉल का आइकॉन है, जस्ट टैप ऐप को आप टैप करेंगे और ये एक मैसेज सेंड करता है एमजी को, और डायरेक्टली इसी यूनिट में आपको एक फ़ोन आ जाएगा।
जी। हाँ। ओके। अच्छा।
आप उनसे बात कीजिए, अपनी प्रॉब्लम बताइए, वो रिजॉल्व करते हैं।
नहीं, जैसे एक फीचर था ना कि जैसे कभी अपनी गाड़ी एक्सीडेंटल हो, हो गई है, ई कॉल, ई कॉल है ना वो,
ई कॉल, वो ई कॉल है, वो तब यूज़ होगा जब गाड़ी का इम्पैक्ट हो और वो एयरबैग ओपन हो जाए, ऑटोमेटिकली वो मैसेज चला जाएगा उनको और वो कॉल आ जाता है हमें।
एयरबैग ओपन होंगे तो ऑटोमेटिक कॉल जाएगा। हाँ। अच्छा।
हाँ, अगर मैं एबल हूँ कि मैंने कॉल पिक किया, बता दिया, तो जस्ट ट्रॉला भेज देंगे वो।
हम्म। हाँ।
और नहीं है कंडीशन, सारी चीज़ें ब्रेक हो गई, किसी से बात नहीं हो पा रही, कम्युनिकेशन नहीं हुआ, तो वो मेरे करंट लोकेशन पे एक एम्बुलेंस और एक ट्रॉला भेज देते आरएसए।
जी। हाँ, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है क्योंकि इसी में टाइम निकल जाता है, क्योंकि बेसिकली कॉल करने वगैरह में तो ये आपको डायरेक्ट मिलता है। जैसे ही आपके एयरबैग वगैरह ओपन होते हैं या कोई भी इम्पैक्ट होता है गाड़ी पे, तो डायरेक्ट आपको कॉल आ जाएगा कि आप सेफ हो कि नहीं हो। अगर आप कॉल उठा सकते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं उठा पा रहे हैं किसी वजह से तो आपके पास एम्बुलेंस वगैरह सारी चीज़ें आ जाएंगी।
ये अभी ये बहुत ही आज के टाइम के अकॉर्डिंगली ज़रूरी है, क्योंकि हमारी running most of the time हम अकेले ड्राइव करते हैं, और जब हम अकेले ड्राइव कर रहे होते हैं तो या तो हम होते हैं या तो हमारा ऊपर वाला होता
हम्म। जी। बिल्कुल। ऊपर वाला होता है और गाड़ी ऊपर वाले के भरोसे ही चलती है।
है। हाँ, तो उस टाइम पे बहुत ज़रूरी है कि ये चीज़ें हों हमारी कार में और हम उन चीज़ों को यूज़ कर सकें, वो हमारे साथ हों, तो ये काफ़ी कंफर्टेबल हो जाता है।
<laughs> हाँ। जी। जी।
बाकी एक बार हम पीछे का चेक कर लेते हैं।
चलें पीछे, क्योंकि पीछे का स्पेस काफ़ी शानदार है। भाई तो बैठे हैं बहुत देर से हमारे कैमरा मैन दिखा तो उसको भी आज। <laughs> चलो पीछे चलते हैं।
रूम के बारे में तो मेरे से ज़्यादा आप बता सकते हो, क्योंकि आपकी हाइट एक्चुअल जो लेग रूम यूज़ करने वाली है वो है।
जी जी जी।
अभी जो सिटिंग पोजीशन है वो 5'10 का कोई भी बंदा वहाँ बैठ सकता है ड्राइविंग सीट पे, वो आ, हमने पोजीशन रखी हुई है।
जी।
और जैसे कि अनुराग भैया ने बताया कि उनकी हाइट भी 5'11 है, तो आप किसी भी हाइट के हो, आप 6'2 भी हो तो भी बहुत ही कंफर्ट के साथ आप बैठ सकते हो इसमें।
जी। बहुत प्यार से बैठ जाएंगे। कितना रूम चाहिए इससे ज़्यादा तो मतलब एक्सपेक्ट मतलब ज़रूरत भी नहीं है।
नहीं, हाँ बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
हाँ।
एक आपको बहुत ही अच्छा रूमी स्पेस मिलता है इसमें। और और मेरा अब आपसे सवाल है कि आपको इसकी कुशनिंग और थाई सपोर्ट कैसी लग रही है?
हाँ, और उसकी वजह से तो मज़ा ही आता, कोई दिक्कत। हाँ, कुशनिंग एक्स्ट्रा है।
पिछली बार क्योंकि आपने आप बैठे थे इसमें, तो पिछली बार से सपोर्ट, हाँ जो थाई सपोर्ट इस बार बढ़ाया है ना वो बहुत ही प्यारा है।
हाँ, कुशनिंग के साथ लंबर सपोर्ट सब कुछ दिया गया है इस बार। थाई सपोर्ट अच्छा है। हाँ, एंड ये बड़ा हुआ है क्या कि पहले ऐसे ही आता था?
हाँ नहीं ये था पहले से ही, लेकिन इसको थोड़ा सा और बड़ा कर दिया गया है।
हाँ, बड़ा हुआ है ना ये?
हाँ बड़ा कर दिया गया ताकि आप आराम से हाथ रख सके इसमें।
जी। क्या होता है वो लड़ाई होती है ना कि भाई तू किसका तू किसका, वो नहीं हो पाएगी इस बार, इस बार दोनों भाई हाथ रख के घूम पाएंगे।
<laughs> बिल्कुल, और कप होल्डर्स भी हैं।
जी जी जी। कप होल्डर भी हैं, वो भी कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीने के काम आते हैं। यहाँ देखेंगे तो आपको तीन लोग ईजी बैठ जाएंगे भाई, तीन लोग तो आराम से बैठेंगे, इंडिया में तो चार भी बैठ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
पहले पिछली बार ये था कि थर्ड पर्सन को शिकायत थी कि ये थोड़ा सा हार्ड दिया है, आप एक बार ट्राई ट्राई करो बैठ के कि कुशनिंग कैसी है इसकी।
हाँ हाँ। जी जी जी। देखिए इतना स्पेस बच रहा है मेरे बैठने के बाद आराम से, एंड बिल्कुल फ्लैट फ्लोर मिल रहा है। मेन फ़ायदा है कि आपको फ्लैट फ्लोर मिल रहा है, तो बीच वाला जो बैठता है ना मजबूरी में, उसको मजबूरी में नहीं बैठना पड़ेगा। एंड कुछ जो मेन पॉइंट जो आप बताना चाहें इसमें एक्स्ट्रा हुए हैं इस बार?
इस बार एडास लेवल टू जो आया है इसमें, ये एडास लेवल टू में हम ऑटोनोमस लेवल टू जो यूज़ कर रहे हैं उसमें एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल यूज़ कर रहे हैं।
हाँ। हम्म। जी।
तो वाइल आप यूज़ करते हो जब क्रूज, तो उसमें आपको ब्रेकिंग नहीं करनी पड़ती एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल में, क्योंकि नॉर्मल क्रूज में आपको ब्रेक खुद करना पड़ता है, उसमें आपको क्रूज में, एडेप्टिव क्रूज में आपको ब्रेकिंग नहीं करनी पड़ती, वो ब्रेक कार खुद करती है।
जी। अच्छा। जी। जी। अच्छा।
इस बार एक एक्स्ट्रा फीचर हमने यूज़ किया हुआ है इसमें बीएसडी बेंड असिस्ट जो है।
अच्छा।
तो इसमें आपको दो अच्छी चीज़ क्या मिलती है, देखिए जैसे आप तो जबलपुर से ही हो, तिलवारा हमने ब्रिज क्रॉस किया, हाईवे में चले, हमने क्रॉस करके सीधे हाईवे में सेट कर दी स्पीड 80 की, 80 की स्पीड सेट करके हम आगे चलते हुए चले जा रहे हैं और फिर आ गया चूल्हा गुलाई।
हाँ। हाँ। जी। जी। चूल्हा गोलाई आ गया।
चूल्हा गुलाई आप भी जानते हैं कितना रिस्की डेंजरस है और पूरा ऐसा कर्व में है।
जी जी। जी।
उस समय ये कार की जो स्पीड है आपने 80 पे सेट करके रखी है एडेप्टिव पे, तो ये ऑटोमेटिक उस स्पीड को रिड्यूस करेगी और बहुत ही आराम से फुल Safety के साथ ये, हाँ ये एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल के द्वारा ही असिस्ट होगी और ये प्रॉपर आपको उस कर्व से निकालेगी और फिर जब वो स्ट्रेट रोड में जाएगी तो आपको प्रॉपर फिर से उसी स्पीड पे आ जाएगी।
हम्म। हाँ। अच्छा। बेसिकली एआई जैसा कुछ काम है इसमें। हाँ। हाँ। जी। फिर दोबारा एटी पकड़ लेगी।
बिल्कुल
मतलब यार जितने भी एक्सीडेंटल के चांस है ना जो मतलब होते हैं इंडिया में तो बहुत होते हैं, तो उसे बिल्कुल कम करने की कोशिश कर रहा है एमजी। साइंस जी आपने ट्रैफिक में बताए थे कि आपको सिर्फ स्टीयरिंग कंट्रोल करना है। हाँ।
ये ट्रैफिक जैम असिस्ट आता है, ये बहुत ही एक खास फीचर्स है।
जी। हाँ।
अभी तो जबलपुर काफ़ी हमारा जो बन रहा है, अभी बनने के बाद तो बहुत प्यारा बन जाएगा।
बहुत प्यारा। बहुत प्यारा, हाँ।
तो हमारे पास जैसे अभी हम देख रहे हैं कि कई जगह, जैसे हमारा सदर वाला एरिया है, हमारा विजयनगर एरिया, काफ़ी ये अच्छे रोड्स हैं यहाँ पे अभी।
जी। जी।
तो अभी हम जब वहाँ जाते हैं ना तो प्रॉपर हमें लेन मिलती है।
जी।
इन लेन्स में अगर हम जाम में फंस जाते हैं तो हम ट्रैफिक जाम असिस्ट यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे सिर्फ हमें अपनी स्टीयरिंग यूज़ करनी है, मतलब वो कंट्रोल करेंगे, बाकी स्पीड वो खुद कंट्रोल करेगी।
जी। अच्छा, स्पीड अपने आप कंट्रोल करेगा वो।
बिल्कुल नहीं, आपको कुछ भी नहीं करना, आप रिलैक्स, दोनों पैर बहुत रिलैक्स हो जाएंगे।
मतलब ये वाला आपका जो पैर है ना बहुत आराम से रहने वाला है, क्योंकि यही चलता रहता है चौबीस घंटे।
हाँ हाँ, दोनों रिलैक्स, आपको एक्सेलरेट भी नहीं करना है, आपको ब्रेक भी नहीं करना है, वो खुद असिस्ट करेगा इन दोनों के लिए।
जी। ओके, मात्र आपको स्टीयरिंग कंट्रोल करना है, ऑटोमेटिक स्पीड कंट्रोल कर लेगा, कितना मद्दा करना है कितना तेज करना है। हिंदी भाषा में समझाए तो यार आपको सिर्फ बैठ के एंजॉय करके स्टीयरिंग चलाना है बस, कितने भी ट्रैफिक में हो आप, क्योंकि बहुत से लोग होते हैं ना ट्रैफिक में जाके ये ज़्यादा एक्सीलरेटर ये बढ़।
बस। बहुत ज़्यादा, हाँ बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग होता है कई बार, तो बार बार आपको फिर से आगे पीछे आगे पीछे करना, तो ये काफ़ी है आपको कि ट्रैफिक जाम में आपको काफ़ी असिस्ट करेगा।
जी। हाँ। हाँ, आप ड्राइविंग एंजॉय नहीं कर सकते पाते उसमें, बात ये होती है।
हाँ, वो चीज़ें बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि आप ट्रैफिक में ड्राइव एंजॉय नहीं करते, उस समय आपको इरिटेशन होती है, वो आपको अब नहीं होगी,
जी। हाँ। जी। हाँ, वो इस पर तो नहीं होने वाली है।
है ना। फिर उसके बाद अगर आप देखें तो इसमें कई सारी चीज़ें, जैसे लेन कीप असिस्ट दिया है, ये तो जादू है, ये कभी मौका मिला अगर तो मैं आपको ज़रूर ड्राइव के दौरान दिखाऊंगा इसको।
हाँ। जी। जी। जी।
लेन कीप असिस्ट में क्या होता है अनुराग भैया कि जैसे हम लेन के बीच में चल रहे होते हैं, है ना, लेन के बीच में चल रहे हैं, अचानक से क्या होता है कि हम पूरे लेन में तो कभी होते नहीं हैं, थोड़ा सा इधर कहीं थोड़ा सा उधर, तो जैसे हम लेन से टच होने वाले होते हैं लेफ्ट या राइट, तो ऑटोमेटिकली ये कार आपको लो लेन के बीच में ले आएगी।
जी। हाँ हाँ हाँ। जी जी जी। हाँ। रोड में ले आएगी आपको, लेन में ले आएगी। अच्छा, लेन होना बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन बिना लेन के नहीं होगा ये।
इसको लेन कीप असिस्ट, हाँ हाँ लेन होना बहुत इंपॉर्टेंट है।
<laughs> जी।
और आजकल तो हमारी सारी कारें, सारी जो सॉरी रोड्स हैं वो बहुत ही अच्छी बन गई हैं, हाईवेज़ की बहुत अच्छी हाईवे बन गई हैं, तो इस पे हम वो यूज़ कर सकते हैं, है ना।
हाँ, बहुत अच्छी है इंडिया की रोड्स। हाँ। जी।
तो ये चीज़ें आपको मिलेगा, लेन कीप असिस्ट मिलता है, लेन डिपार्चर वार्निंग मिलता है कि आपको वार्न भी करती है वो कि भाई साहब आप दूसरे ट्रैक पे जा रहे हो, वो सेफर नहीं है।
जी। जी। जी जी जी। हम्म।
साथ ही साथ एक अच्छा फीचर यूज़ किया है कुछ मेरे भाइयों के लिए जो कई बार बिना इंडिकेटर दिए मुड़ जाते,
जी। हाँ, ये आपने बताए थे मुझे।
ठीक है।
हाँ।
तो इस बार अगर 90 डिग्री से आप ज़्यादा अपने स्टीयरिंग को मूव करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका लेफ्ट या राइट का इंडिकेटर ऑन हो जाएगा, जिससे आप आने वाले एक्सीडेंटल खतरे से बचेंगे।
हाँ। जी। जी। जी जी जी, ये बहुत फायदे हैं।
तो पीछे वाला भी अलर्ट रहेगा और आपको Safety आएगी।
अलर्ट भी रहेंगे। और देखो इंडिया में क्या होता है, गाड़ी जब टच होती है ना तो लड़ाई हो जाती है यहाँ पे। <laughs> तो कुछ लोग बोलते हैं ना भाई आपने इंडिकेटर नहीं दिया था मोड़ दिया, तो आप वहाँ पे बोल सकते हैं भाई देख मेरा इंडिकेटर चल रहा है, <laughs> तूने आके पेला तो।
तो इंडिकेटर्स इसमें ऑटो इंडिकेटर्स दे दिए हैं जो आपको 90 डिग्री लेफ्ट या राइट पे अगर ओवर करते हैं आप तो वो आपको स्टार्ट हो जाएंगे।
जी। जी।
तो आपको Safety जो है पूरी मिलने वाली है इस बार, फुल लग्जरी जो एग्जीक्यूटिव क्लास आप चाहते हैं इस बजट पे, वो आपको एमजी प्रोवाइड कर रहा है।
ओके ओके। जी। जी। Okay okay.
बाकी दोस्तों काफ़ी बड़ी वीडियो हो गई है, अगर आप यहाँ तक आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हमने आप लोगों को डिटेल में गाड़ी का वॉक अराउंड दिखाया है, यहाँ तक कि डिटेल में रिव्यू किया है। इतना डिटेल आपको पूरे यूट्यूब में कहीं देखने के लिए नहीं मिलने वाला है। एंड इधर अगर आप आके गाड़ी देखना चाहते हैं तो एक बार एड्रेस बता दीजिए आप क्या हो रहा है यहाँ पे।
आ, हमारा जो शोरूम है जबलपुर Madan Mahal में गुलाटी पेट्रोल पंप के सामने है जी।
जी,
आप जब भी आए मोस्ट वेलकम.
नंबर आपको मिल जाएगा, आप जाके कोई भी इंक्वायरी कर सकते हैं। एंड Test Drive इसकी शुरू होने वाली क्या?
Test drive हम आ, इस मंथ पे ही चालू कर देंगे, हमने रिक्वेस्ट करी हुई है।
हाँ हाँ
अभी हमें डिस्प्ले के लिए व्हीकल्स मिली हैं बड़ी मुश्किल से, अभी हमें जल्दी ही ये टेस्ट ड्राइव कार्स भी मिल जाएंगी, तो हम टेस्ट ड्राइव ऑन कर देंगे इसकी।
जी जी जी, ओके ओके ओके।
जी
बाकी thank you so much Dilip भाई अपना कीम अपना जी अपना कीमती समय देने के लिए।
most welcome, any time sir.
एंड अगर दोस्तों आपको ये रिव्यू पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। हम आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी गाड़ी के रिव्यू लेके आते रहते हैं। बाकी यूज्ड कार का कंटेंट आपको ऐसे ही मिलता रहेगा। हम मिलेंगे आप लोगों से एक और शानदार वीडियो तक के लिए जय हिंद। दिलीप भाई अपना आखिरी में होता है जय हिंद।
जय हिंद।
ओके।